This is Dr. Faisal Rashid. Uh, I'm a consultant psychiatrist. Last video में मैंने बात की थी मिलग्राम शॉक एक्सपेरिमेंट की, uh, जो कि एक बहुत ही तनाज़े से भरपूर स्टडी uh, थी साइकोलॉजी की। आज मैं बात करूंगा Stanford Prison Experiment की, जो कि 1971 में स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के साइकोलॉजिस्ट पॉल लिम्बार्डो ने किया था। ये भी बहुत मुतनाज़ कंट्रोवर्शियल एक्सपेरिमेंट था जिस पे कई एथिकल इश्यूज खड़े हुए। बुनियादी तौर पे पॉल जिम्बार्डो ने भी ओबीडियंस टू अथॉरिटी, यानी एक पोजीशन ऑफ पावर में बैठे हुए इंसान को देखा कि कैसे उसके नीचे लोग उसकी हर बात को, उसके हर सही या गलत इकदाम को जायज़ करार देते हैं, उसकी हर सही या गलत हुक्म को मानते हैं। इस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने एक जेल का सेटअप मेकअप किया अपने यूनिवर्सिटी की बेसमेंट में, और वहाँ पे पार्टिसिपेंट्स लिए जिनको आधों को उन्होंने प्रिजन गार्ड्स बना दिया और बाकी आधे जो थे उनको कैदी प्रिजनर्स बना दिया और उनको रोल समझा दिए कि आपने कैसे अपने रोल सर अंजाम देने हैं और उनको दो हफ्ते के लिए ऑब्ज़र्व किया जाएगा। ये नहीं बताया गया कि वो क्या ऑब्ज़र्व कर रहे हैं। तो देखा ये गया कि जैसे जैसे दिन गुजरे तो जो प्रिजन गार्ड्स बने थे लोग, जो कि आम लोग थे, पढ़ते थे, स्टूडेंट्स थे, उन्होंने वो रोल पूरी तरह इंटरनलाइज कर लिया। उन्होंने वही ज़्यादतियाँ शुरू कर दी जेल में जो कि प्रिजन्स के साथ की जाती हैं। उनको सर्च करना, उनको नंगा करना, उनका आ, उनको मारना, उनको आ, सोने ना देना, उनको खाने से महरूम रखना, उनकी बेइज्जती करना, डीह्यूमनाइज करना, जबकि वो आम लोग थे जिनका हॉस्टिलिटी से आ, कोई आ, गहरा ताल्लुक नहीं था। और जो प्रिजनर्स थे उन्होंने भी अपने रोल को इंटरनलाइज कर दिया आ, कर लिया। वो पैसिव हो गए, वो रिएक्ट नहीं करते थे, आ, वो प्रोटेस्ट नहीं करते थे और आ, वो भी अपने उस आ, एक रोल में आ गए। बीच में एक साइकोलॉजिस्ट ने उनको विज़िट किया और उसने सवाल उठाए इस किस्म के एक्सपेरिमेंट में जो दो हफ्ते तक स्टडी चलनी थी, उसको छः दिन बाद रोक दिया गया। इस पे खैर प्रोफेसर ने अपने अपनी जो फाइंडिंग्स थी वो पब्लिश की और इसमें वही जो मिलग्राम के एक्सपेरिमेंट में हुआ था जिसने इलेक्ट्रिक शॉक्स दिए थे, इस एक्सपेरिमेंट में प्रिजन गार्ड्स और प्रिजनर्स के बिहेवियर को देखा गया और इसमें भी वही फाइंडिंग्स रेप्लिकेट हुई, उन्हीं को दोबारा से तक़वियत मिली कि आम लोग जिनका शिद्दत पसंदी से, जिनका जुल्म से, ज़्यादती से ताल्लुक़ नहीं होता, लेकिन उनको अगर एक सर्टन सिस्टम में डाल दिया जाए, एक सर्टन सिचुएशन में डाल दिया जाए, तो वो भी वैसे ही बिहेव करते हैं जो कि वहाँ पे एक प्रिवेलिंग सिस्टम होता है या फिर एक कायम माहौल होता है और उसमें वो जो अथॉरिटी फिगर होता है, जो इंसान पावर की पोजीशन पे होता है, जो एक ओहदे पे बैठा होता है, उसका सही या गलत हर हुक्म मानने को वो तैयार हो जाते हैं। उसके सही और गलत इकदाम को वो इम्प्लीमेंट करना शुरू कर देते हैं। इस एक्सपेरिमेंट के बाद कई ऐसी आवाज़ें उठीं जिन्होंने इस बात की निशानदेही की कि साइकोलॉजी के एक्सपेरिमेंट्स को रेगुलेट होना चाहिए, इनकी कुछ बाउंड्रीज और लिमिटेशंस होनी चाहिए। रिसर्च एथिक्स, ये वो ज़माना था सेवेंटीज़ की दिहाई जहाँ पे फ़िलासफ़र्स ने ख़ास तौर पे ये आवाज़ उठाना शुरू की कि मेडिक्स मेडिसिन के प्रोफेशन में, साइकोलॉजी के प्रोफेशन में ऐसी रेगुलेशंस आनी चाहिए जहाँ पे रिसर्च को रेगुलेट किया जाए और इसमें लोगों को जो सब्जेक्ट्स हैं उनके राइट्स को, उनके हकूक़ को प्रोटेक्ट किया जाए। इसके बाद कई गाइडलाइंस आई रिसर्च एथिक्स के हवाले से आ, और न सिर्फ स्टडी कंडक्ट करने के हवाले से, उसके बाद रिजल्ट्स जो पब्लिश होंगे, जो सब्जेक्ट्स हैं जिन पे एक्सपेरिमेंट किया जाता है उनकी डीब्रीफिंग के हवाले से कई चीज़ें गाइडलाइंस का हिस्सा बनी। लेकिन इस एक्सपेरिमेंट को आज भी एक कंट्रोवर्सी के तौर पे देखा जाता है, इसके रिजल्ट्स को स्टडी किया जाता है, लेकिन with a pinch of salt, इस पे जैसे हम नमक को लेते हैं। सो ये आज आ, का मकसद था। आ, ये एक सीरीज़ ऑफ साइकोलॉजी एक्सपेरिमेंट्स हैं जो कि बहुत बड़े हैं, सिग्निफिकेंट हैं, लेकिन कंट्रोवर्शियल हैं, मुतनाज़ा हैं। I hope कि आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल थी। Thank you and खुदा हाफिज़।